वीदिशा जिले के गंज बासोदा लटेरी में पत्रकार पर हुई जूटी छेड़ छाड़ की FIR के विरोध में अर्ध नगन हुए समस्त पत्रकारों ने लटेरी थाने के सामने 5 घंटे तक धन्या प्रदर्शन किया था। इस दोरान पत्रकारों ने लटेरी पुलीस के खिल खिलाप की गई जूटी FIR का खत्मा किया जाए आदी चार और मांग की गई वहीं पुलीस अधिक्षक दीपक शुकला ने पत्रकारों को आशवशन दिया है कि मामले की एडिशनल S.P. से जाज कराई जाएगी अगर महिला ने पत्रकार की खिलाप जूटी FIR दर्ज कराई ह तो उसके खिलाप भी कारिवही की जाएगी वहीं विधायक उमाकान शर्मा ने इस घटना की घोर निंदा की हैं इसी मुद्दे को लेकर इलेक्टरानिक मीडिया संग गर्जबासोदा ने जीला पुलिस अधिक्षक के नाम S.D.O.P. को ग्यापन सब कर निस्पक्ष जाज क की मांग की है विधिशा से आसिस सहले की रिपोर्ट के पत्रकार साथी जो है उनके उपर जूटी एफाईर दर्श की गई है पुलिस परशासन द्वारा जो की काफी लंबे समय से हो जो है सट्टे की लेकर ख़बने लगा रहे थे और कल उनके पक्ष में कई जगे धरना प सब्सक्राइब करेंगे जाच के जो भी पाया जाएगा उसे सब्सक्राइब करवाई की जाएगा जो न्याइश प्रक्रिया है या कानूनी प्रक्रिया है जो पुलिस के माध्यम से सुरूबात होती है इसकी बारे में बता सकते हूं कि धारा एक सो चमवन सीर्पीसी के तहत ये बाद्यता है कि जब भी कोई पीडित विर्ती स्वेम को अपने आपको पीडित बताते हुए पुलिस के पास किसी संगे अपराद की सूचना देगा तो धारा एक सो चमवन सीर्पीसी के तहत उसे अपराद पंजीबद करना ही पड़ेगा ये कानूनी वादता है बाकी इसकी निश्पक्ष जांच के लिए जैसा साक्ष मिलेगा या उपलब्द होगा या उपलब्द क अगर अगर परयाप्त साक्ष होता है तो फिर उसमें चलांतेश के हमें तीनों प्रक्रियाओं पर विश्वास करना चाहिए और इस पर 1861 से विश्वास हो रहा है हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल बिना बुलें